Hello friends, welcome to study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे झारखंड का इतिहास से संबंधित 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल स्टडी प्री क्वेश्चन को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, वह मानव शास्त्री जिसने 1915 में द उरांव ऑफ छोटा नागपुर लिखकर उरांव जनजाति के बारे में विस्तृत जानकारी दी। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए शरद चंद्र राय ने 1915 ईस्वी में द उरांव ऑफ छोटा नागपुर लिखकर उरांव जनजाति के बारे में जानकारी दी। अगला प्रश्न है, टॉलमी ने झारखंड को किस नाम से संबोधित किया है? तो टॉलमी ने झारखंड को मुंडल के नाम से संबोधित किया है। कुकरा और खुखरा ये नाम मुगल कालीन में दिया गया था। उसके बाद और एक नाम है कुकुट लाड, ये फहियान के द्वारा कुकुट लाड नाम दिया गया था। तो टॉलमी द्वारा कौन सा नाम दिया गया था? मुंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामगढ़ राजा की मूल राजधानी थी। सही आंसर होगा रामगढ़ राजा की मूल राजधानी रामगढ़ ही थी। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत के किस पर्व में झारखंड का नाम पुंडरीक देश मिलता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो महाभारत के दिग्विजय पर्व में झारखंड का नाम पुंडरीक देश मिलता है। सही आंसर होगा ऑप्शन बी दिग्विजय, दिग्विजय पर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको नामक पुरातात्विक स्थल किस जिले में है? तो इसको पुरातात्विक स्थल कहाँ है? तो ये हजारीबाग जिले में है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व मध्यकालीन साहित्य में छोटा नागपुर का नाम मिलता है। तो पूर्व मध्यकालीन संस्कृत साहित्य में छोटा नागपुर का नाम क्या मिलता है? तो ये मिलता है कलिंग देश। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, राजा जयसिंह ने खुद को 13वीं शताब्दी का राजा घोषित कर दिया था, जो निम्न में से राज्य के थे। मैंने पहले भी ये क्वेश्चन कवर किया है। इस क्वेश्चन को घुमा घुमा कर पूछता है, कभी राजा का नाम पूछता है, कभी शताब्दी ऑप्शन में रहता है और कभी राज्य। तो सही आंसर होगा इसका उड़ीसा राज्य। राजा जयसिंह ने खुद को 13वीं शताब्दी का राजा घोषित कर दिया था, जो उड़ीसा राज्य के राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अंग्रेज जिसने यह लिखा, काशी से लेकर वीरभूम तक समस्त पठारी क्षेत्र झारखंड कहलाता था। काशी से लेकर वीरभूम तक समस्त पठारी क्षेत्र झारखंड कहलाता था, ये किसने लिखा था? तो स्मिथ ने। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चीनी यात्री ह्वेनसांग ने राजमहल क्षेत्र को किस नाम से संबोधित किया है?
सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, कीचिंग काइला। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने राजमहल क्षेत्र को कीचिंग काइला कहा तथा इसके पहाड़ी, राजमहल के ही पहाड़ी क्षेत्र को दामिने कोह का नाम भी ह्वेनसांग ने ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह ने बंगाल पर अधिकार के क्रम में झारखंड के किस रास्ते का उपयोग किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर होगा तेलियागढ़ी रास्ते का उपयोग किया था। सही आंसर होगा ऑप्शन बी तेलियागढ़ी। अगला क्वेश्चन है, शेरशाह का रोहतासगढ़ पर अधिकार कब हुआ? शेरशाह का रोहतासगढ़ पर अधिकार 1538 ईस्वी में हुआ था। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, राजमहल पर मराठों का आधिपत्य कब स्थापित हुआ? तो राजमहल पर मराठों का आधिपत्य 1842 ईस्वी में, सॉरी 1742 ईस्वी में हुआ था। सही आंसर होगा ऑप्शन ए 1742 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरायकेला राज्य की स्थापना किसने की थी? तो सरायकेला राज्य की स्थापना की थी राजा विक्रम सिंह ने। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, नागवंशी राजाओं की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? सही आंसर होगा नागवंशी राजाओं की प्रारंभिक राजधानी थी सुतियांबे। और इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे फनी मुकुट राय। और नागवंशी राजाओं की अंतिम राजधानी कौन थी? तो ये थी रातूगढ़, जिसके संस्थापक थे उदयनाथ सहदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागवंशी राजा ने सर्वप्रथम नवरत्न नामक पंचमंजिला भवन कहाँ बनवाया था? ये क्वेश्चन jpsc सहायक परीक्षा 2007 में पूछा गया है। ये बनवाया गया था दोयसा में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी दोयसा में। अगला प्रश्न है, नागवंशी परिवार का मुख्यालय दोयसा से स्थानांतरित हुआ। दोयसा को अभिशप्त घोषित किया गया, जल की कमी थी, जंगली जानवरों का डर था, दोयसा में युद्ध में पराजित हुए। ये क्वेश्चन भी jssc में पूछा गया है। तो नागवंशी परिवार का मुख्यालय दोयसा से स्थानांतरित हुआ था, दोयसा में युद्ध में पराजित हुए थे। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, नागवंश के किस शासक ने अपनी उपाधि राय के बदले कर्ण रखी थी? तो किसने अपनी उपाधि राय के बदले कर्ण रखी थी? भीम ने। इसने अपना नाम भीम कर्ण रखा था। सही आंसर होगा ऑप्शन सी भीम ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रियासत झारखंड क्षेत्र में नहीं था?
सोनपुरा भी था, कुंडे भी था, सूर्यपुरा भी था। तो सही आंसर होगा कौन सा रियासत झारखंड क्षेत्र में नहीं था? तो ये था वेनपुरा। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में स्थित कुंडे रियासत किस जिले में स्थित था? कुंडे या कुंडा रियासत हजारीबाग जिले में स्थित था। सही आंसर होगा ऑप्शन बी, हजारीबाग जिला। अगला प्रश्न है, पलामू में चेरों का साम्राज्य था, इस साम्राज्य का सबसे प्रतापी राजा कौन था? सही आंसर होगा चेरो साम्राज्य का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो मेदिनी राय। इन्हें इन्होंने ही नए किले का निर्माण करवाया था और पुराने किले का निर्माण किसने करवाया था? तो प्रताप राय ने कराया था। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य के किस शहर में एक संग्रहालय है जहां जनजातीय जीवन की अनेक वस्तुएं एवं पाल शासकों के अवशेष सुरक्षित हैं? तो वह संग्रहालय है कौन सा है? रांची म्यूजियम, जो कि कहाँ? आदिवासी म्यूजियम जो कि रांची में है। वह संग्रहालय है रांची आदिवासी म्यूजियम जो कि रांची में स्थित है। तो सही आंसर होगा रांची। अगला प्रश्न है, ढाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? आसान क्वेश्चन है, ढाल विद्रोह का नेतृत्व किया था जगन्नाथ ढाल ने। ढाल विद्रोह कब से कब तक चला था? तो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी तक ढाल विद्रोह चला था। अगला प्रश्न है, धालमूम धालभूम क्षेत्र में अंग्रेजों ने सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ करके किसे शासक बनाया? तो अंग्रेजों ने सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ करके नीमू ढाल को शासक बनाया था। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था? सही आंसर होगा उलीहातू में। बहुत सा बुक में चलकद खूंटी भी लिखता है, आप ऑप्शन के हिसाब से देख लीजिएगा। तो बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था? तो उलीहातू में। मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किया था बिरसा मुंडा ने। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, तिलका मांझी ने तीर चलाकर किस अंग्रेज की हत्या की थी? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। तिलका मांझी ने अपनी जहरीली तीरों से क्लीवलैंड को घायल कर दिया था और बाद में क्लीवलैंड की मौत हो गई थी और आगे चलकर तिलका मांझी को बरगद के पेड़ पर लटकाकर सत्रह सौ पचासी ईस्वी में फांसी दी गई थी।
अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह कब हुआ था? आसान क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। संथाल विद्रोह हुआ था 1855-56 ईस्वी में। सिद्धू, कान्हू और चांद और भैरव, ये चार भाइयों के द्वारा संथाल विद्रोह हुआ था। सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? खरवार आंदोलन का नेतृत्व किया था भागीरथ मांझी ने। और कब किया था यह प्रश्न भी पूछता है। तो खरवार आंदोलन का नेतृत्व भागीरथ मांझी ने 1874 ईस्वी में किया था। भागीरथ मांझी को बाबा के नाम से भी जाना जाता है, इनका उपनाम बाबा है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, रांची जिला टाना भगत पुनर्वास अधिनियम कब पारित हुआ? यह प्रश्न भी jssc में पूछा जा चुका है। रांची जिला टाना भगत पुनर्वास अधिनियम 1948 ईस्वी में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है, देवनिया नामक महिला किस आंदोलन से जुड़ी थी? सही आंसर होगा इसका ताना भगत आंदोलन। देवनिया नामक महिला ताना भगत आंदोलन से जुड़ी थी। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा पेशे से क्या थे? व्यापारी थे, चर्मकार थे, कृषि थे, बुनकर थे। सही आंसर होगा बिरसा मुंडा पेशे से बुनकर थे। अगला प्रश्न है, भूमिज विद्रोह कब हुआ था? सही आंसर होगा इसका भूमिज विद्रोह 1833-34 ईस्वी में हुआ था, गंगा नारायण के नेतृत्व में, जिसे अंग्रेजों ने गंगा नारायण का हंगामा भी कहा था। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह का अन्य क्या नाम है? तो संथाल विद्रोह को संथाल हुल के नाम से भी जाना जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए हुल। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा के आंदोलन का केंद्र कहाँ था? खूंटी में, पलामू में, गुमला में, रांची में। सही आंसर होगा बिरसा मुंडा के आंदोलन का केंद्र खूंटी में था। अगला प्रश्न है, बिरसा मुंडा को आम जनजातियां क्या कहती हैं? बार बार रिपीट होता है क्वेश्चन। सही आंसर होगा धरती आवा, धरती आबा। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। दामिने कोह की कब घोषणा हुई थी? सही आंसर होगा दामिने कोह की घोषणा हुई थी 1824 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, पहाड़िया विद्रोह में कहाँ की रानी ने सहयोग दिया? तो पहाड़िया विद्रोह में महेशपुर की रानी ने सहयोग दिया था। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, तिलका मांझी को कहाँ पर फांसी दी गई थी?
सही आंसर होगा भागलपुर में बरगद के पेड़ पर सत्रह सौ पचासी ईस्वी में। तिलका मांझी का मूल नाम जाबरा पहाड़िया था। अगला प्रश्न है, ताना भगत आंदोलन किस राष्ट्र नेता से ज्यादा प्रभावित थी? ये क्वेश्चन भी jssc में पूछा गया है। सही आंसर होगा गांधी जी से ताना भगत आंदोलन ज्यादा प्रभावित थी। अगला प्रश्न है, झारखंड के इतिहास के किस अभियान या आंदोलन में जर्मन बाबा के गीत गाकर उनके समर्थकों उनका आह्वान करते थे? तो जर्मन बाबा के गीत किसमें गाए जाते थे? ताना भगत आंदोलन में ही। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ताना भगत आंदोलन। अगला प्रश्न है, झारखंड में चुआर विद्रोह का कारण था। ये क्वेश्चन पहले करा चुका हूं। झारखंड में चुआर विद्रोह का कारण था बड़ा भूम का उत्तराधिकार। सही आंसर होगा ऑप्शन ए, बड़ा भूम का उत्तराधिकार। अगला प्रश्न है, गया मुंडा कौन था? तो गया मुंडा बिरसा मुंडा के सहयोगी थे। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पलामू में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? पलामू में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व नीलांबर और पीताम्बर ने किया था। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, नीलांबर और पीताम्बर। अगला प्रश्न है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम कानून किस वर्ष पारित हुआ? बार बार पूछा जाता है। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम यानी कि सीएनटी एक्ट कब पारित हुआ था? 1908 ईस्वी में। और दरोगा के एग्जाम में पूछा था कि इसका ब्लूप्रिंट किसने तैयार किया था? तो जॉन हाफमैन ने सीएनटी एक्ट का ब्लूप्रिंट तैयार किया था। अगला प्रश्न है, झारखंड आंदोलन का जन्मदाता किसे माना जाता है? झारखंड आंदोलन का जन्मदाता जे बार्थोलमन को माना जाता है। यहाँ पर कंफ्यूजन होता है, जयपाल सिंह भी बहुत जगह रहता है। तो जयपाल सिंह को झारखंड पृथक राज्य आंदोलन का पितामह कहा जाता है। जयपाल सिंह को झारखंड पृथक राज्य आंदोलन का पितामह कहा जाता है और झारखंड आंदोलन का जन्मदाता जे बार्थोलमन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, क्रिश्चियन स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन का गठन किसने किया? क्रिश्चियन स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन का गठन जे बार्थोलमन ने 1912 ईस्वी में किया था। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, जे बार्थोलमन। अगला प्रश्न है, छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना कब हुई? बार बार रिपीट होता है। सही आंसर होगा 1915 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1915 ईस्वी में।
छोटा नागपुर उन्नति समाज के बारे में कौन सा कथन सत्य है? जुए लकड़ा, पाल दयाल, बंदीराम और ठेबले उरांव इसके प्रमुख नेता थे। सही है। आदिवासी, आदिवासियों के सामाजिक एवं आर्थिक हितों की रक्षा करना इस समाज का मुख्य लक्ष्य था, यह भी सही है। 1928 में साइमन कमीशन को उन्नति समाज द्वारा एक मांग पत्र दिया गया था, यह सही है। तो सही आंसर होगा ये सभी कथन छोटा नागपुर उन्नति समाज के बारे में सही हैं। अगला प्रश्न है, आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन कब किया गया था? ये क्वेश्चन आजकल बहुत बार पूछा जा रहा है। तो सही आंसर होगा 1915 ईस्वी में ही आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन किया गया था और यह पत्रिका नागपुरी भाषा में प्रकाशित की गई थी। अगला प्रश्न है, किसान सभा का गठन कब हुआ था? सही आंसर होगा किसान सभा का गठन 1931 ईस्वी में ठेबले उरांव के द्वारा किया गया था। बहुत से बुक में 1928, 1930 भी लिखा मिलता है, परंतु jssc के आंसर की के हिसाब से किसान सभा का गठन 1931 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, किस वर्ष एक अलग झारखंड राज्य की मांग के लिए एक ज्ञापन के साथ साइमन कमीशन प्रस्तुत किया गया था? साइमन कमीशन प्रस्तुत किया गया था एक ज्ञापन के साथ 1928 ईस्वी में। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, किसान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया? मैंने अभी बताया किसान सभा का गठन ठेबले उरांव के द्वारा 1931 ईस्वी में किया गया। अगला प्रश्न है, छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन कब हुआ? छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन हुआ था 1932-33 में और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो बेनिफस लकड़ा इसके प्रथम अध्यक्ष थे छोटा नागपुर कैथोलिक सभा के। अगला प्रश्न है, जयपाल सिंह द्वारा गठित झारखंड पार्टी का प्रारंभिक नाम निम्न में से क्या था? ये क्वेश्चन भी jssc में पूछा गया है। तो जयपाल सिंह द्वारा गठित झारखंड पार्टी का प्रारंभिक नाम था आदिवासी महासभा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, आदिवासी महासभा। अगला प्रश्न है, बृहत्तर झारखंड की मांग किसने की थी? तो बृहत्तर झारखंड की मांग की थी जयपाल सिंह ने। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन रामगढ़ में हुआ था। और प्रश्न पूछता है कि कब हुआ था, तो 1940 ईस्वी में। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आजाद इसके अध्यक्ष थे।
अगला प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक का जन्म कहाँ हुआ था? फॉरवर्ड ब्लॉक का जन्म रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में ही हुआ था। सही आंसर होगा रामगढ़। अगला प्रश्न है, वामपंथी विचारधारा के एम एन राय ने 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना कहाँ की थी? तो रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना भी रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में ही हुई थी। सही आंसर होगा ऑप्शन ए रामगढ़। अगला प्रश्न है, झारखंड पार्टी के संस्थापक कौन हैं, कौन थे? सही आंसर होगा झारखंड पार्टी के संस्थापक थे जयपाल सिंह। और झारखंड पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो 1950 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, झारखंड पार्टी ने प्रथम बार चुनाव में भाग लिया। तो झारखंड पार्टी ने प्रथम बार चुनाव में भाग लिया था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। उस समय उनका चुनाव चिन्ह था मुर्गा। मुर्गा उनका चुनाव चिन्ह था। और इस चुनाव में उन्होंने कितनी सीटें हासिल की थी? तो 33 सीटें हासिल की थी। अगला प्रश्न है, राजा रामगढ़ द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किस पार्टी की गठन की गई थी? तो राजा रामगढ़ द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में छोटा नागपुर संथाल परगना जनता पार्टी की स्थापना की गई थी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जयपाल सिंह के नेतृत्व वाली झारखंड पार्टी का किस पार्टी में विलय हुआ? तो तत्कालीन बिहार के मुख्यमंत्री सच्चिदानंद झा के द्वारा के पहल पर झारखंड पार्टी की कांग्रेस पार्टी में विलय हो गया था। कब? तो उन्नीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अलग झारखंड राज्य की मांग को लेकर निम्नलिखित में से किसने लालखंड का नारा गढ़ा था? तो लालखंड का नारा गढ़ा था ए के रॉय ने। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, बिरसा सेवा दल का गठन कब हुआ? बिरसा सेवा दल का गठन हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। कार्तिक उरांव के नेतृत्व में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना कब हुई? अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, कार्तिक उरांव के नेतृत्व में। अगला प्रश्न है, शिवाजी समाज की स्थापना किसने की थी? शिवाजी समाज की स्थापना की थी विनोद बिहारी महतो ने। सही आंसर होगा ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है, शिबू सोरेन के नेतृत्व द्वारा सोनोत संथाल समाज की स्थापना कब की गई थी? तो सोनत संथाल समाज की स्थापना की गई थी 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। बुक में 1970 ईस्वी लिखता है, परंतु दरोगा पीटी परीक्षा के आंसर की में ये उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को jssc ने सही माना है। अगला प्रश्न है, झारखंड मुक्ति मोर्चा का गठन कब हुआ? सही आंसर होगा झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि जेएमएम का गठन हुआ था 4 फरवरी 1973 को। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो विनोद बिहारी। और उपाध्यक्ष कौन थे? तो शिबू सोरेन। अगला प्रश्न है, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने जंगल काटो अभियान किस वर्ष प्रारंभ किया? तो जेएमएम का जंगल काटो अभियान 1978 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन यानी कि आजसू का गठन कब हुआ था? तो आजसू का गठन हुआ था 22 जून 1986 ईस्वी को। और इसके किसके नेतृत्व में हुआ था? तो सूर्य सिंह बेसरा के नेतृत्व में हुआ था आजसू का गठन। अगला प्रश्न है, आजसू के किस नेता ने आंदोलन के कार्यक्रम की घोषणा में खून के बदले खून की रणनीति का प्रतिपादन किया था? खून के बदले खून की रणनीति का प्रतिपादन किया था सूर्य सिंह बेसरा ने। सही है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, झारखंड समन्वय समिति का गठन कब हुआ था? तो झारखंड समन्वय समिति का गठन हुआ था उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। और इसी समिति के द्वारा 21 जिलों को लेकर झारखंड के अलग राज्य की मांग की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय जनता जनता पार्टी द्वारा वनांचल राज्य की मांग किस वर्ष की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय जनता पार्टी द्वारा वनांचल राज्य की मांग की गई थी 1988 ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का यानी कि जैक का गठन कब हुआ था? तो जैक का गठन हुआ था 9 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो शिबू सोरेन थे और उपाध्यक्ष सूरज मंडल थे। बिहार पुनर्गठन बिल को लोकसभा में कब पारित किया गया? तो बिहार पुनर्गठन बिल को लोकसभा में 2 अगस्त 2000 को पारित किया गया था और राज्यसभा में 11 अगस्त राज्यसभा में 11 अगस्त 2000 को पारित किया गया था। लोकसभा में 2 अगस्त 2000 को और राज्यसभा में 11 अगस्त 2000 को पारित किया गया था।
अगला प्रश्न है, बिहार विधानसभा ने बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को कब स्वीकृति प्रदान की? तो बिहार विधानसभा ने बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को 25 अप्रैल 2000 को स्वीकृति प्रदान की थी। अगला प्रश्न है, किस वर्ष में भारतीय संसद ने झारखंड को अलग राज्य के रूप में बिहार पुनर्गठन का विधेयक पारित किया था? जनसेवक परीक्षा 2012 में पूछा गया है। सही आंसर होगा इसका 2000 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, पृथक झारखंड राज्य कब अस्तित्व में आया? आसान क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। तो पृथक झारखंड राज्य 15 नवंबर 2000 ईस्वी को अस्तित्व में आया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.